Hi guys, welcome back my YouTube channel. तो आज हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों महिंद्रा का एक शानदार स्कॉर्पियो के बारे में डिस्कस करेंगे। क्या क्या इसके फीचर्स देखने को मिलते हैं, साथ में इसका एक्स शोरूम प्राइस कौन कौन से चार्ज लगते हैं और ऑन रोड प्राइस क्या पड़ता है। तो बात करेंगे दोस्तों, अगर आप इसे डाउन पेमेंट करके लेना चाहते हो तो कितना आपको मंथली ईएमआई पेमेंट करना पड़ेगा, कितने चार्ज लगते हैं और आपको मिनिमम डाउन पेमेंट क्या रहता है, सारा कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आज के हमारे लिस्ट में दोस्तों देखने को मिलता है Mahindra Scorpio S eleven दो हज़ार चौबीस, शानदार स्कॉर्पियो है। और इंजन क्वालिटी की हम लोग बात करें तो इक्कीस सौ चौरासी सीसी का यहाँ पे देखने को मिलता है। और सीटिंग कैपेसिटी इसमें सेवन और नाइन दोनों रहते हैं और बी एस सिक्स मॉडल पे आती है गाड़ी। और मैक्स पावर की बात करें तो दोस्तों एक सौ तीस B H P at the rate सैंतीस सौ पचास आर पी एम देखने को मिलती है। और बात करें नंबर ऑफ सिलेंडर की तो यहाँ पे चार देखने को मिलता है और इसमें डीजल दोस्तों भरा जाता है फ्यूल। और इसमें फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो 60 लीटर देखते हैं फुल टैंक हो जाता है। और गियर बॉक्स इसमें हम लोग बात करें तो सिक्स स्पीड रहता है। तो काफ़ी शानदार इसमें फीचर्स देखने को मिलते हैं, दमदार फीचर्स हैं और इंजन की क्वालिटी भी काफ़ी शानदार है। तो ये रहे कमाल के फीचर्स। तो आगे बढ़ते हैं, अब इसके प्राइस के ऊपर चलते हैं कि कितना प्राइस लगता है, ऑन रोड प्राइस क्या पड़ता है और एक्स शोरूम प्राइस कितना पड़ जाता है। तो बात करें दोस्तों Mahindra Scorpio S eleven की तो 2024 में जो इसका एक्स शोरूम प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा तेरह लाख पैंसठ हज़ार रुपया इसका एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलता है। और आरटीओ चार्ज की बात करें तो एक लाख बाईस हज़ार तक पड़ जाता है। और इंश्योरेंस और अदर चार्ज जो टीसीएस चार्ज होता है वो जुड़ जाता है, लगभग तिरानवे लाख रुपया जाता है, तिरानवे हज़ार रुपया होता है। और इसका जो ऑन रोड प्राइस निकल के आता है पंद्रह लाख अस्सी हज़ार इसका ऑन रोड प्राइस हो जाता है। तो इस प्राइस पे आप इस स्कॉर्पियो को घर ला सकते हो। तो अब बढ़ते हैं दोस्तों अपने डाउन पेमेंट की तरफ। मिनिमम डाउन पेमेंट क्या कर सकते हो, दो प्रकार का इसमें डाउन पेमेंट हम लोग देखने वाले हैं। तो बात करें हम लोग दोस्तों यहाँ पर पहले डाउन पेमेंट की, तो पहला डाउन पेमेंट आप दो लाख अस्सी हज़ार का कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग टोटल लोन अमाउंट की बात करें तो तेरह लाख रुपया लोन अमाउंट रह जाता है। और जिसमें आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे नौ परसेंट रहेगा। अभी किसी भी बैंक से लोगे तो सबसे कम यहाँ पे एसबीआई से मिलता है लगभग eight point eight five percent. छत्तीस मंथ के लिए अगर आप फाइनेंस कराते हो दोस्तों इकतालीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपया प्रत्येक महीना किस्त देना पड़ेगा। अड़तालीस मंथ के लिए करा रहे हो तो बत्तीस हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपया। अगर आप साठ महीने के लिए करा रहे हो तो छब्बीस हज़ार नौ सौ छियासी रुपये को प्रत्येक महीना किस्त देना पड़ेगा। और एक बात ध्यान रखिएगा, आप जितना कम मंथ का कराओगे उतना ही फायदा होगा, लास्ट में आपको मालूम चलेगा, तो लास्ट तक बने रहिएगा। हाँ दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो बढ़ते अब हमारे दूसरे डाउन पेमेंट की तरफ। तो दूसरा डाउन पेमेंट आपका छः लाख तीस हज़ार तक का होने वाला है, इससे ज़्यादा भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। जिसमें आपका टोटल लोन अमाउंट की बात करें तो नौ लाख पचास हज़ार लोन अमाउंट रह जाता है। और रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे सेम आपका रहने वाला है, नौ परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे छत्तीस मंथ के लिए आप फाइनेंस करा रहे हो तो मात्र आपको तीस हज़ार दो सौ दस रुपया प्रत्येक महीना किस्त देना पड़ेगा। अगर इसमें आप अड़तालीस मंथ के लिए करा रहे हो तो तेईस हज़ार दो सौ इकतालीस रुपया। अगर इसमें आप बहत्तर मंथ के लिए फाइनेंस करा लेते हो या तो छः साल के लिए तो सत्रह हज़ार एक सौ चौबीस रुपया आपको प्रत्येक महीना किस्त देना पड़ेगा।
तो ये रहा दोस्तों दोनों काफ़ी शानदार डाउन पेमेंट है, आप देख सकते हो तीन साल, चार साल और छः साल, और पिछले वीडियो में पाँच साल का भी बात किए थे। अब बढ़ते हैं कि इस पर दोस्तों ब्याज कितना लेती है बैंक, जो नौ परसेंट आपने देखा उस पर आपको ब्याज कितना लग रहा है। तो दो लाख अस्सी हज़ार पे जो आपका ब्याज देखने को मिलता है, तीन साल छत्तीस महीने के लिए देख सकते हो एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपया लग जाता है। ये आपका ई एम आई में जुड़ जाएगा, आपको अलग से देना नहीं पड़ता है, ध्यान रखिएगा। इसमें आप अगर आप साठ महीने के लिए करा रहे हो तो तीन लाख दस हज़ार रुपये आपका ब्याज लग जाएगा। अगर डाउन पेमेंट दोस्तों छः लाख तीस हज़ार जो लास्ट ऑप्शन था ये कर रहे हो तो छत्तीस महीने के लिए आप एक लाख पैंतीस हज़ार रुपया ब्याज दोगे। अगर अड़तालीस महीने में तो हो जाता है तो एक लाख पचासी हज़ार रुपया आपको बैंक आपसे ब्याज ले लेगी, जो कि आपका ईएमआई से जुड़कर ही आता है, अलग से देना नहीं पड़ता है, ध्यान रखिएगा। तो ये रहा दोस्तों डाउन पेमेंट। इसलिए मैंने बोला था कि लास्ट में जितना कम मंथ का कराओगे उतना ही कम आपको ब्याज लगने वाला है, तो आप उतना कम मंथ का कराने का कोशिश करो और डाउन पेमेंट ज़्यादा करो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी गजब का गाड़ी है दोस्तों, ब्लैक स्कॉर्पियो लो और वाइट लो दोनों कलर में मिल जाती है, बेहतरीन गाड़ी है और इंजन भी काफ़ी इसका दमदार देखने को मिलता है। जो भी लोग हो तो बहुत ही अच्छी कमाई भी होती है, आराम से दोस्तों महीने में लाख रुपए कमा सकते हो अगर बढ़िया से चलाओ तो। और हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई और सा भी गाड़ी पसंद हो तो अच्छी से अच्छी गाड़ी पसंद हो तो वीडियो में कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा उस पर भी ई एम आई वीडियो बना दे। तो वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat. Thank you, thanks for watching. जय श्री राम, राधे राधे।